प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी और NDRF की जवानों से मिल रहे हैं जो की टुर्की से उस रात ओप्रेशन को अजाम दे कर आए हैं टुर्की में जिस तरीके से भुकम ने हाहा कार मचाया उसके बाद वहाँ पर जो NDRF जवान रात ओप्रेशन के ले गए थे उनसे प्रधान मात्र को अपना मान कर उनकी सेवा करते हैं साथियों तुर्कीय हो या फिर सिर्या हो पूरी टीम ने इनी भारतिय समस्कारों का एक प्रकार से प्रगटी करन किया है हम पूरे विश्व को एक परिवार मानते हैं ऐसे में परिवार के किसी भी सदसे पर अगर कोई संकट आएगी तो भारत का धर्मा है भारत का करतव्य हैं उसकी मदद के लिए तेजी से आगे बढ़ना देश कोई भी हो अगर बात मानवता की है मानिविय संबेदना की है तो भारत मानव हित को ही सर्वोपरी रखता है साथियों प्राकृतिक आपदा के समय इस बात का बहुत महत्व होता है कि सहायता कितनी तेजी से पहुँचाई गई जैसे एक्सिडेंट की समर गोल्डन अवर कहते हैं इनका भी एक गोल्डन टाइम होता है सहायता करने वाली टीम कितनी तेजी से पहुँची तूर्किये में भूकम के बाद आप सभी जितनी जल्दी वहाँ पहुँचे इसने पूरे विश्व का ध्यान आपकी और खीचा है यह आपकी प्रिपेड़ेस को दिखाता है आपकी ट्रेनिंग की कुशलता को दिखाता है पूरे दस दिनों तक जिस प्रकार आपने पूरी निस्ट्रा से वहाँ हर चुनोती का सामना करते हुए काम किया वह बाग कई प्रेना दायक है हम सभी ने वो तस्विरे देखी है जब एक माँ आपका माथा चुम करके आशिरवाद दे रही है जब मलबे के नीचे दभी मासुम जिन्दगी आपके प्रयास होज़त फिल खिल खिला उठी मलबे के बीच एक तरह से आप भी वहां मौत से मुकामला कर रहे थे लेकिन मैं ये भी कहूंगा कि वहां से आने वाली हर तस्वीर के साथ पुरा देश घर्व से भर रहा था वहां गई भारतिय टीम ने प्रोफेशनलिजम के साथ साथ मानविय समभाइदनाओं का भी जो समावेश किया है वो अतुन्या है ये तब और भी बहुत काम आता है जब व्यक्ति ट्राउमा से गुजर रहा होता है जो कोई अपना सब कुछ घावा कर खोश में आने की कोशिश कर रहा होता है ऐसी परिस्तित्यों में सेना के हस्पिटल और उसके हमारे कर्मियों ने जिस सम्वेदना से काम किया वो भी बहुत ही प्रसंस्रिया है साथियों 2001 में जब गुजराद में भूकम पाया था और उसे पिछली शतादी का बहुत बड़ा भूकम माना जाता था ये तो उससे भी कई गुना बड़ा है जब गुजराद का भूकम पाया तो में बहुत लंबे समय तक महाँ एक वालिंटेर के रुप में बचाओ कारियों में जुड़ा था मलवा हटाने में जो दिक्कते आती है मलवे में लोगों को खोजना कितना मुश्किल होता है खाने पिने की दिक्कत कितनी होती है दवाईयों से लेकर अस्पताल की जो जरूरत होती है और मैंने तो देखा था भूज का तो पूरा अस्पताली वस्त हो गया था याने पूरी व्यवस्ता ही तबाह हो चुकी थी और उसका मुझे फर्स्टन एक्ष्पियंस रहा है वैसे ही जब 1979 में गुजरात में ही मौर्वी में मच्छू ड्रेम जो बाद तूटा पूरा गाओं पानी से तबाह हो गया पूरा शहर मौर्वी तबाई मच्छी थी सैक्णों लोग मारे गए था एक वल इंट्रेम के रूप में तब भी मैं वहाँ महिनों तक रहकर के ग्राउन पर काम करता था मैं आज अपने उन अनुभावों को याद करते विए कल पुना कर सकता हूँ कि आपकी मेहनत कितनी जबर्जस्त होगी आपका जजबा आपकी भावनाए मैं भली भाते फील कर सकता आप काम वहाँ करते थे मैं हानुभों करता था कैसे करते हो ये और इसलिए आज तो मोका है कि मैं आपको सैल्यूट करूँ और मैं आपको सैल्यूट करता हूँ साथिया जो कोई जब कोई अपनी मदद खुद कर सकता है तो आप उसे सेब्सभिशन कह सकते हैं लेकिन जब कोई दूसरों की मदद करने में सक्षम होता है तो वो सिल्फलेस होता है ये बात व्यक्तियों पर ही नहीं बलकि राष्ट्रों पर भी लागू होती है इसलिए भारत ने बीते बर्षों में सिल्फ सब्भिशन से के साथ साथ सिल्फलेस देश की पहचान को भी शशक्त किया है तिरंगा लेकर हम जहां भी पहुंचते हैं वहां एक आश्वासन मिल जाता है कि अब भारत की कि में आ चुकी है तो हालात ठीक होना शुरू हो जाएंगे और जो सीरिया का उधान बताया कि जो बक्सेक में जो द्वज लगा था बक्सा उल्टा था तो औरेंज का लग नीचे था केसरिया रग नीचे था तो वहां के नागरिक ने उसको ठीक करकर के और गर्व से कहा कि मैं हिंदुस्तान के प्रतिक आदर से धनवात करता तिरंगे की यही भूमे का हमने कुछ समय पहले यूक्रेन में भी देखी जब भारतिय नागरिकों के साथ साथ संकट में फसे अनेक देशों के साथकों के लिए भारत का तिरंगा ढाल बना बन करके उसे एक बहुत बड़ी एक मिसाल कायन की अफगानिस्तान से भी बहुती विप्रित परिस्तितियों में हैं हम अपनों को सरकुषल लेकर करके वापिस आए हमने ऑपरेशन देवी शक्ति चलाया हमने यही कमिटमेंट कोरोना वैश्विक महामारी में देखा अनिस्षित्ता भरे उस माहुर में भारत ने एक एक नागरी को स्वदेश लाने का बिड़ा उठाया हमने दूसरे देश के बहुत से लोगों की भी मदद की यह भारत ही हैं जिसने दुनिया के सैंकडो जरुरत बंद देशों को जरूरी दवाएं बैक्सिन पहुंचाई इसलिए आज दुनिया भर में भारत के प्रती एक सद्भावना है साथियों अपरेशन दोस्त मानवता के प्रती भारत के समर्पांग और संकट में फसे देशों की मदद के लिए तत्काल खड़े होने के हमारे कमिट्मेंट को भी दर्शाता है दुनिया में कहीं भी आपदा हो भारत फर्स्ट रिस्पॉंडर के रुपे तैयार मिलता है नेपाल का भूकम्भ हो माल्दिव में स्रिलंका में संकर आये हो भारत सबसे पहले मदद के लिए आगया है अब तो भारत की सेनाओं के साथ साथ एंडियारेप पर भी देश के अलावा दूसरे देशों का भरोसा बढ़ता जा रहा है मुझे खुशी है कि बीते वर्षों मेरे एंडियारेप ने देश के लोगों में एक बहुत अच्छी साख बनाई है देश के लोग आपको देखकर ही कहीं पर भी संकट के संभावना हो साइकलोन हो जब जैसे आपको देखते हैं तो आप पर विश्वास करना शुरू कर देते हैं आपकी बात मानना सुरू कर देते हैं संकट की किसी गड़ी में चाहे वो साइकलोन हो बार हो या फ़र भुकम जैसे आपदा है जैसे ही एंडिय अरब की वर्दी में आप और आपके साथ ही फिल्ड पर पहुंचते हैं लोगों की उमिद लौट आती हैं विश्वास लौट आता है यह अपने आप में बहुत बड़ी उपलब्दी है जब किसी फोर्स में कुसलता के साथ सम्वेदन सिल्टा जूड जाती है उसका एक मानवे चहरा बन जाता है तो इस फोर्स की ताकत कई गुना बढ़ जाती है NDRP की इसके लिए मैं विशे इस रुप से प्रसंसा करूँगा साथियों आपकी तैयारियां को लेकर देश आस्वस्त है लेकिन हमें यही नहीं रुखना है हमें आपदा के समय राहत और बचाव के अपने सामर्थ को और अधिक बढ़ाना है हमें दुनिया के सर्वस्रेश्ट राहत और बचावदल के रुप में अपनी पहचान को ससक्त करना होगा और इसलिए मैं जब आपसे बात कर रहा था तो लगातार पूछ रहा था कि अन्य देशों के लोग जो आये थे उनका वर कल्चर उनका स्टाइल अप फंक्शनिंग उनके इक्विप्मेंट क्योंकि क्योंकि ट्रेडिंग जब फिल्ड पर काम में आती है तो शार्प्रेस और बढ़ जाती है इतना बड़ा हाथसा आपके पहुंचने से एक प्रकार से एक सम्वेदना के नाते जिम्मेवारी के नाते मानोता के नाते हमने कान तो किया लेकिन हम बहुत कोष सिख करके भी आये हैं बहुत कोष जानकर के भी आये हैं इतनी बड़ी भायनक के बीच में जब काम करते हैं तो दस चीजे हम भी अपजर करते हैं और वो ही हमारी शम्टा भी बढ़ाता है तो दस दिवस तुर्किय के लिए उगों के लिए तो हमारा दाइक तो हम निभा रहा है लेकिन वहाँ जो हमने सीख पाये है उसको हमने डाकुमेंटेशन होना चाहिए बारी किसे डाकुमेंटेशन करना चाहिए और उसमें से हम क्या नया सीख सकते हैं अभी भी कौन सी ऐसी चलेंजी जाती हैं कि जिसके लिए हमें हमारी ताकत और बढ़ानी पड़ेगी, हमारी क्षमता बढ़ानी पड़ेगी, अब जैसे इस बार हमारी बेटियां गई, पहली बार गई, और मेरे पास जितनी खबर है, इस बेटियों की मौजुद्गी ने भी वहां के नारी जगत के अंदर एक और विश्वास प्रदा किया, वो खुल करके अपनी सिकाहेते बता पाई, अपना दर्द बता पाई, अब पहले कभी कोई सोचना नहीं था, इतना बड़ा कठीन काम है, इन बेटियों को क्यों परिशान करें, लेकिन इस बांदे रिड़ आता जोडने में हमारा ये इनिसेटिव बहुत काम आया जी, बै मानता हूं कि हमारी अपनी तैयारी जितनी बहतर होगी, हम दुनिया के भी उतने ही बहतर तरीके से सेवा कर पाएंगे, मुझे भी स्वास है साथियों, आप बहुत कुछ करके आएं हैं, और बहुत कुछ सि आपने जो किया है, उसे देश का मान सम्मान बड़ा है, आपने जो सीखा है, उसको अगर हम इंस्टिटूस लाइज करेंगे, तो आने वाले भविष्चे के लिए हम एक नया विश्वास बैदा करेंगे और मुझे पक्का भरोसा है, आपके हरे के पास एक कखा है, एक अनुभव है, कुछ नो कुछ कहने को है, और मैंने पूस्ता रहता था, मुझे खुशी होती थी कि हमारी टोली के लोग सलामत रहे, तब्यद भी अच्छी रही, क्योंकि ये भी चिंता रहती थी, कि तहोती वेदर टेंपरेचर समय से आएं, और बहां कोई व्यवस्ता नहीं होती, जहां इस प्रकार का हाथसा होता है, बहां से संभव ही नहीं होता है, किसी के लिए संभव नहीं होता है, लेकर ऐसी स्थिति में भी, कठिनाईयों के बीच भी काम करना, और आप देश के नाम को रो हो, ठक करके आए होगे, लेकिन मैं लगाता पिछले दस दिन आपके संपर्क में था, जानकारिया लेता रहता था, तो मन से मैं आपसे जुड़ा होगा था, तो मेरा मन कर गया कि घर बुलाओं आपको, आपका अभिनेंदन करूं, इतना बढ़िया काम करके आए हैं, मैं फ प्रधार मंत्री नरेंदर मोदी ने उन तमाम जाबाजों की होसला अफजाई की, जो सीरिया में, तुर्की में जो भूकम पाया था, वहाँ पर गई भारसे अंडियारफ के टीम और उन लोगों की मदद की